नमस्कार दोस्तों, natural Life में स्वागत है आपका एक बार फिर से। आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी कि आप किस तरह से अपने चेहरे को ग्लोइंग, फेयर और चमकदार बना सकते हैं, और वो भी एकदम आसान तरीके से। आज जो रेमेडी मैं आपसे शेयर करूंगी उससे आप अपनी त्वचा पे पड़ी झाइयां और काले दाग को भी दूर कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले एक साफ बाउल में हमें दो चम्मच बेसन ले लेना है। बेसन के ढेर सारे फायदे हैं। सबसे बड़ा फायदा ये है कि इसे हम किसी भी तरह की त्वचा पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हर तरह की स्किन को सूट करता है। ये हमारे चेहरे से सारे पिगमेंटेशन हटा के चेहरे को ग्लो देता है और चमकदार बनाता है। अब हमें लेना है आधा चम्मच टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी नेचुरल एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल है, इसीलिए हर ब्यूटी प्रोडक्ट में हल्दी का यूज होता है और ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही फायदेमंद है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच एलोवेरा जेल। ये मैंने एलोवेरा की लीफ ली है, इसमें से मैं जेल निकालूंगी। एलोवेरा का जेल घर पे बनाने का वीडियो एंड स्क्रीन पर दिया हुआ है, उस तरह से आप जेल बना सकते हैं। ये एलोवेरा का जेल मैंने रेडी किया हुआ है, इसे मैं इसमें मिक्स कर लूंगी। एलोवेरा हमारे रंग को निखारता है और चेहरे पे दाग धब्बे और झाइयां हैं तो उसे भी ये दूर करता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच rose water. Rose water cleanser का काम करता है और ये हमारे चेहरे को डीप क्लीन करके उसके रोम छिद्रों को खोलता है। तो ये हम लेंगे दो चम्मच रोज वाटर। अब इसे अच्छे से मिक्स कर ले। अब ये एक थिक पेस्ट बन गया है। अब अपने चेहरे को नॉर्मल वाटर से साफ कर लीजिए और इसे हमें इसके ऊपर इस तरह से अप्लाई करना है। पूरे चेहरे पर अच्छी तरह से अप्लाई करने के बाद इसे दस से पंद्रह मिनट तक छोड़ दें। जब ये अच्छी तरह से सूख जाए तब इसे नॉर्मल पानी से साफ कर लीजिए। ये रेमेडी आपको वीक में दो टाइम ट्राई करनी है और इसे आप पाँच से छह वीक तक लगातार ट्राई करें। एक ही बार के इस्तेमाल पर आप खुद महसूस करोगे क्लीन और ग्लोइंग फेस।
धीरे धीरे ये आपके चेहरे से सारे दाग धब्बों और झाइयों को भी ख़त्म कर देगा और आपको मिलेगी बेदाग और निखरी त्वचा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको मेरी ये वीडियो यूज़फुल लगे तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और नीचे दिए गए लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।